Chapter 4 algebra of matrices exercise 4.3 का क्वेश्चन नंबर 54 का फर्स्ट पार्ट है। P of x दिया हुआ है हमारे पास cos x sin x minus sin x cos x, then show that p of p of x into p of y equal to p of x plus y equal to p of y dot p x। तो देखो सबसे पहले हम p x plus y निकालते हैं। तो आपने कुछ भी नहीं करना, बस इस x की जगह जितने भी x है ना वहां पे x plus y लिखना है। तो ये बनेगा cos x plus y sin x plus y minus sin x plus y। देखो मैं सिर्फ x की जगह x plus y डाल रहा हूँ, cos x plus y, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या करेंगे, p of x into p of y निकालेंगे। पहले ना यहाँ पे p of y भी निकाल लो। P of y में आपने क्या करना है, x की जगह y डाल देना है, cos y sin y minus sin y cos y, ठीक है। अब हम निकालते हैं p of x into p of y। यहाँ पे p of x की वैल्यू आपके सामने दी है, ये लिखो, और फिर p of y की वैल्यू वो ये रही, cos y sin y minus sin y cos y। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, इस वाले को इससे, तो ये बनेगा cos x cos y minus sin x sin y, cos x cos y minus sin x sin y। फिर इस रो को इस कॉलम से, ये बनेगा sin x sin y sin x cos y। तो पहले मैं ये वाला लिख रहा हूँ, sin x cos y पहले लिख रहा हूँ और बाद में ये लिख रहा हूँ cos x sin y, cos x sin y, ठीक है। फिर इसको इससे, ये बनेगा minus sin x cos y minus sin x cos y minus cos x sin y। फिर इसको इससे, ये बनेगा, देखो ये बनेगा minus sin x sin y, इसको इससे करेंगे ये बनेगा cos x cos y। तो पहले मैं cos x cos y लिख रहा हूँ और बाद में minus sin x sin y। अब देखो cos a cos b minus sin a sin b, ये किसके इक्वल होता है, cos a plus b के। और दूसरा formula sin a cos b plus sin b cos a, ये होता है sin a plus b। तो देखो ये यही बन रहा है, cos a cos b minus sin a sin b, तो ये आ जाएगा cos x plus y। ये देखो sin a cos b plus cos b sin a, ये हो जाएगा sin a plus b।
अगर आप इन दोनों में माइनस कॉमन निकालो तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, sine x cos y, sine x cos y plus cos y, ये एक सेकेंड ठीक करना, ये बनेगा, ये कॉस एक्स है, कॉस एक्स साइन वाई है ना, तो ये फॉर्मूला किसका होगा, साइन ए प्लस बी का, तो ये आ जाएगा साइन एक्स प्लस वाई। और ये देखो cos A cos B minus sine A sine B, ये भी क्या बनेगा, कॉस ए प्लस बी के, तो ये हो जाएगा कॉस एक्स प्लस वाई। तो अगर आप देखो ये और ये है ना सेम, तो हम इसको लिख सकते हैं equal to P of X plus Y. इसी तरह अब आप P of Y into P of X निकालो, पहले पी ऑफ वाई की वैल्यू डालो, cos y sine y minus sine y cos y, इनको भी आप मल्टीप्लाई करोगे ना, ये इतना, ये मल्टीप्लाई करोगे ये भी सेम वही आएगा जो अभी हमने निकाला, इक्वल टू ये भी यही बनेगा, आप चेक कर लो मल्टीप्लाई करके, ये भी यही बनेगा cos x plus y sine x plus y minus sine x plus y और कॉस एक्स प्लस वाई, ये भी किसके बराबर हो जाएगा, P of x plus Y के बराबर। तो हेंस हम क्या लिखेंगे, P of x into P of Y equal to P x plus Y equal to P Y into P x. ये हो गया हमारे क्वेश्चन नंबर 54 के फर्स्ट पार्ट का प्रूफ। क्वेश्चन नंबर 54 का सेकंड पार्ट है, ये क्वेश्चन नंबर 54 का P दिया हुआ है, Q दिया हुआ है, प्रूफ करना है P Q equal to this और क्यू पी भी यही आना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले पी क्यू निकालते हैं, दोनों को मल्टीप्लाई करना है। ये देखो ये P है ये Q है, दोनों को मल्टीप्लाई करो, इसको इससे करेंगे x A plus zero plus zero, तो ये x ए आ जाएगा। फिर इसको इससे करो ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, फिर इससे करोगे ये भी ज़ीरो आ जाएगा, इसको इससे ज़ीरो ज़ीरो ये भी ज़ीरो, इसको इससे ज़ीरो वाई बी प्लस ज़ीरो ये बनेगा वाई बी, फिर इसको इससे ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, फिर इसको इससे ज़ीरो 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 ये भी ज़ीरो आ जाएगा, इसको इससे ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, फिर इसको इससे ज़ीरो ज़ीरो और ये बनेगा जेड सी। ये आ गया हमारा पी क्यू। ठीक है, अब नेक्स्ट निकालते हैं क्यू पी। पहले क्यू की वैल्यू डालो, zero B zero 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 C, फिर पी की value X zero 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 Y zero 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 Z. अब हम इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, ये बनेगा ए एक्स और ये बनेगा ज़ीरो, तो ये हो गया ए एक्स। इसको इससे ये बनेगा ज़ीरो, इसको इससे ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, फिर इसको इससे ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, फिर इसको इससे zero B Y zero, B Y बना, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करो ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, फिर इसको इससे ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ये भी ज़ीरो ही हो जाएगा और इसको करोगे ये सी जेड बनेगा। आप देखो ये तीनों बराबर हो गए, ये दोनों सेम आए, तो hence P Q equal to X A zero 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 Y B zero zero Z C equal to Q P. ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 54 कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर 55 है हमारे पास, ए दिया हुआ matrices, find A square minus five A plus four I and hence find a matrix X such that A square minus five A plus four I plus X equal to zero. तो देखो सबसे पहले हम A square minus five A plus four I निकालते हैं। तो सबसे पहले ए स्क्वायर निकालते हैं, इसको लिखो ए इंटू ए, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे 2 0 1 2 1 3। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। इसको इससे ये बनेगा 4 प्लस 0 प्लस 1, 4 प्लस 1 5। अब इसको इससे 0 0 माइनस 1, फिर इसको इससे 2, एक सेकेंड, 2 0 0, तो 2 बचा। फिर इसको इससे 2 2 ज़ा 4 प्लस 2 6, 6 प्लस 3 9, फिर इसको इससे 0 1 माइनस 3, 1 माइनस 3 माइनस 2, फिर इसको इससे 2 प्लस 3 5, 5 प्लस 0 5। अब इसको इससे 2 माइनस 2 0, ये भी 0, तो पूरा 0 हो गया। अब इसको इससे 0 माइनस 1 0, फिर इसको इससे 1 माइनस 3 माइनस 2 और ये 0, ठीक है। अब हम इसके बाद निकालेंगे A square minus five A plus four I. यहाँ पे डालो सबसे पहले ए स्क्वायर की वैल्यू, वो ये दी है 5 minus 1 2, 9 minus 2 5, 0 minus 1 minus 2। अब हमें चाहिए फाइव ए की वैल्यू। ये देखो ए है ना, इसको 5 से मल्टीप्लाई करो, सबको करना है, 10 0 5, फिर नेक्स्ट क्या आएगा, फाइव से कर रहे हैं टेन फाइव फिफ्टीन, फिर फाइव से फाइव माइनस फाइव जीरो, अब प्लस फोर आई, आई होता है one zero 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 one zero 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 one, इसको फोर से मल्टीप्लाई करो तो ये बनेगा four zero zero four zero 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 four, ठीक है। अब पहले इन दोनों को माइनस करो, five minus ten minus five plus four करो, कितना बनेगा माइनस वन, फिर माइनस वन और ज़ीरो और ज़ीरो तो माइनस वन ही आ जाएगा। फिर next two minus five minus three और zero minus three, nine minus ten minus one और यहाँ पे ज़ीरो ही है, माइनस वन हो जाएगा। Minus two minus five minus two, यहाँ पर कोई गड़बड़ तो है, एक सेकेंड इसको दोबारा चेक करना। ये बना था ज़ीरो वन माइनस थ्री, तो ये माइनस टू ही हुआ। अब देखो यहाँ पे दोबारा देखो, माइनस टू माइनस फाइव कितना हुआ, माइनस सेवन और plus four minus three, five minus fifteen और ज़ीरो ये हो गया minus ten, zero minus five और zero minus five, next minus one ये plus four, minus one plus four four और ये बन गया फोर, माइनस टू ये तीन और माइनस टू और प्लस फोर ये आएगा टू, ये निकल गया। अब हम क्या करेंगे, अब हमें निकालना है एक्स, तो हम क्या करते हैं A square minus five A plus four I plus x equal to zero, इसको पूरे को इधर ले आओ तो ये बनेगा minus A square minus five A plus four I equal to zero. इसकी वैल्यू है ना हमारे पास, ये लिखो यहाँ पर। अब इसको ना माइनस से मल्टीप्लाई करो तो ये बनेगा one one three, one three ten, ये फाइव माइनस फोर और ये माइनस टू। ये हो गया हमारा question number fifty five complete. Question number fifty six है हमारे पास, if a equal to one one zero one, prove that a की power n equal to one n zero one for all positive integer n. अब देखो इसको ना हम इंडक्शन से प्रूव करेंगे। इंडक्शन में तीन केसेस होते हैं ना, वो तीन केसेस लेंगे, ठीक है। तो केस वन, सबसे पहला केस में क्या करना है, एन को वन पुट करो। आपने इस पूरी टर्म में एन को वन डालना है। सबसे पहले यहां वन डालो, फिर यहां डालो, ठीक है, तो ये देखो क्या आया, a equal to zero one one zero one. आप देखो ये गिवन है, है ना गिवन, तो गिवन चीज हमेशा ट्रू होती है, तो हम कहेंगे n equal to one is true. ये हमारा केस फर्स्ट प्रूफ हो गया। केस सेकंड में क्या करना है आपको, n की जगह k डालना है। ये जो दिख रहा है ना आपको यहाँ पर, इस n की जगह k, तो ये बनेगा a k equal to one k zero one. और ये मान लेना है कि ये केस अज्यूम करना है, ये केस ट्रू है, इसको हमें प्रूफ नहीं करना, इसको अज्यूम करना है ये केस ट्रू है। ठीक है, जो केस थ्री होगा वो हमें प्रूफ करना है। अब केस थर्ड, n की जगह हम क्या रखेंगे, k plus one, और टू प्रूफ करेंगे। यहां पे देखो ये जो n दिख रहा है ना, इन दोनों जगह आपको k plus one डालना है, a k plus one, one k plus one, zero one. ठीक है, ये चीज प्रूफ करने के लिए क्या करो, यहां से एल एच एस लो और आर एच एस के इक्वल प्रूफ करेंगे। एल एच एस ले ली हमने ए के प्लस वन। अब इसको ना मैं तोड़ के लिख रहा हूँ, ए के इंटू ए की power one, when bases are same powers are added, वो यही बनेगा। ए के आपके सामने है वन के जीरो वन और ए की पावर वन वो ये रही, या इसको ले लो या इसको, किसी को भी ले लो, वन वन जीरो वन। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, इस रो को इस कॉलम से, ये बनेगा वन प्लस जीरो, फिर इसको इससे वन प्लस के, फिर इसको इससे जीरो प्लस जीरो, फिर इसको इससे जीरो प्लस वन, तो ये आ गया one k plus one zero one. अगर आप देखो, ये देखो इसके बराबर है, ये दोनों सेम है, equal to R H S. तो hence n equal to k plus one is true, तो यहाँ पे लिखना हेंस प्रूव्ड। ये हो गया हमारा 56 कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर 57 है हमारे पास, if a equal to a b zero one, prove that a की power n equal to a raise to power n b a n minus one upon a minus one zero one for every positive integer n। अब इसको भी हम इंडक्शन से प्रूफ करेंगे। केस फर्स्ट, सबसे पहले n को 1 लेंगे। आपने क्या करना है, यहाँ पे n की जगह 1 डाल देना है, तो ये बनेगा a की पावर 1 इक्वल टू a की पावर 1 b a की power 1 minus 1 upon a minus 1 zero one. ये और ये कैंसिल कर दो, तो ये बनेगा ए बी जीरो वन। अगर आप देखो ये गिवन है, तो हमारा n equal to one is true हो गया। केस सेकंड में क्या करना है आपको, एन की जगह के डालना है। ये जो आपकी पूरी टर्म है ना, इन, इनकी जगह एन की जगह के डालना है। तो ये बनेगा A K equal to A K B A K minus one upon A minus one और यहाँ लिखना है ज़ीरो वन और अज्यूम करना है कि ये केस ट्रू है। Assume that n equal to k is true. Third case में क्या करना है आपने, एन की जगह के प्लस वन डालना है। Case third, n equal to k plus one और टू प्रूफ करना है आपको। देखो यहाँ पे ये जो k है ना, यहाँ पे k plus one लिख दो, a k plus one k, ये बनेगा a k plus one b a k plus one minus one upon a minus one और नीचे ज़ीरो वन। ठीक है, ये चीज़ हमें प्रूफ करनी है। तो हम क्या करेंगे, इसके लिए एल एच एस लेंगे, ये एल एच एस और ये प्रूफ करेंगे। एल एच एस है यहाँ पे ए के प्लस वन। अब इसको तोड़ो, इसको लिखो ए के इंटू ए की पावर वन। ए के की वैल्यू आपके सामने है, ये डाल दो a k zero b a k minus one upon a minus one one और यहाँ पर ए की वैल्यू डाल दो। ए की वैल्यू देखो ये है, ए की पावर वन की वैल्यू या ये ले लो या ये ले लो, कोई भी ले लो, ए बी जीरो वन। अब इनको मल्टीप्लाई करके ये बनना चाहिए। इस रो को इस कॉलम से मल्टीप्लाई करो, ये देखो क्या मल्टीप्लाई हो गया, ए के इंटू ए। अब इसकी पावर वन है, when bases are same powers are added, तो ये बनेगा ए के प्लस वन और इसको इससे करोगे ये जीरो ही हो जाएगा। अब इसको इससे ये बनेगा ए के बी और इसको इससे करो, ये सेम लिख दो b a k minus one upon a minus one. ठीक है, फिर इसको इससे जीरो जीरो, अब इसको इससे जीरो वन, तो यहाँ वन बचेगा। तो ये आ गई ए के प्लस वन जीरो। इन दोनों में ना बी कॉमन है, इसको मैं पहले रफ में सॉल्व कर रहा हूँ, बी कॉमन है और साथ में मैं इसका एलसीएम ले रहा हूँ, ये ऐसे बनेगा, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे प्लस ए के माइनस वन, है ना। अब इसको सॉल्व करेंगे, इसको जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बनेगा ए के प्लस वन, क्योंकि इसकी पावर Basis same power added, इसको इससे करेंगे a k, a k minus one upon a minus one, तो ये और ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ आ जाएगा a k plus one minus one upon a minus one, और यहाँ बचेगा वन। अगर आप आर एच एस देखो, ये देखो आर एच एस सेम है दोनों, है ना, तो ये हम बोलेंगे इक्वल टू, ये आ गई R H S, n equal to k plus one is true, hence proved. ये हो गया हमारा 57 कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर 58 है हमारे पास, if A equal to this matrices then prove the principle of induction that A N equal to this matrix for all n belongs to N. तो हम यहाँ पे कौन सा मेथड लगाएंगे, इंडक्शन। तो केस 1, सबसे पहले n को हम यहाँ पे 1 पुट करेंगे, ठीक है, तो ये बनेगा a की पावर 1 इक्वल टू ये 1 थीटा हो जाएगा, मतलब कॉस थीटा, यहाँ डालोगे तो ये भी, अ, साइन थीटा, यहाँ भी साइन थीटा और यहाँ भी साइन थीटा, कॉस थीटा। तो अगर आप देखो a की पावर 1 तो a ही होता है ना, तो ये सेम नहीं है, तो हम लिखेंगे n equal to 1 is true. तो ये हमारा केस फर्स्ट ट्रू हो गया। अब केस सेकंड आ जाओ। केस सेकंड में क्या करना है, n की जगह हम k डालेंगे, ये जितने भी n दिख रहे हैं ना आपको सब जगह k डाल दो। cos k theta iota sin k theta, फिर यहाँ पे iota sin k theta cos k theta, और अज्यूम करेंगे ये केस ट्रू है। Assume that n equal to k is true. Case third, case third में क्या करेंगे, n की जगह हम k plus one डालेंगे और टू प्रूफ करेंगे। ये देखो इस पूरे केस में n की जगह k plus one डालना है, a k plus one equal to cos k plus one theta plus iota sine k plus one theta, ठीक है, फिर यहां पर भी iota sine k plus one theta cos k plus one theta, ठीक है। अब हमने क्या करना है, एल एच एस लेंगे, उसको आर एच एस के इक्वल प्रूफ करेंगे। एल एच एस है हमारी ए के प्लस वन, इसको तोड़ो, इसको लिखो ए के इंटू ए। अब ए के की वैल्यू आपके सामने है, ये दी हुई है, cos k theta iota sine k theta iota sine k theta और कॉस के थीटा।
और ए की पावर वन की वैल्यू ये दिया है cos theta iota sine theta, iota sine theta cos theta. अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, इसको इससे मल्टीप्लाई, ये बनेगा cos k theta cos theta, ये बनेगा प्लस आयोटा स्क्वायर, यहाँ देखो ये बनेगा iota square sine k theta. Iota square की वैल्यू होती है माइनस वन, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन, तो ये बनेगा minus sine k theta cos theta. अब इसको इससे ये बनेगा आयोटा, ये देखो क्या बनेगा आयोटा साइन थीटा के कॉस के थीटा, है ना, और ये बनेगा, इसको इससे करेंगे iota sine k theta cos theta. इन दोनों में से आयोटा कॉमन निकाल रहा हूं और पहले ये वाली टर्म लिख रहा हूं, sine k theta cos theta plus sine theta cos k theta. अब इसको इससे मल्टीप्लाई, ये बनेगा, इसको इससे करोगे और इसको इससे करोगे, दोनों में आयोटा कॉमन आ जाएगा, यहां बनेगा sine k theta cos theta plus cos k theta sine theta. मैंने ना यहां पे आयोटा कॉमन निकाल लिया, ठीक है। अब इसको इससे करो, ये बनेगा iota square sine k theta sine theta plus इसको इससे करोगे कॉस के थीटा कॉस थीटा। तो पहले ये लिख रहा हूं कॉस के थीटा कॉस थीटा, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन, ठीक है, यहां तक आ गया। अब देखो cos A cos B minus sine A sine B क्या होता है, कॉस ए प्लस बी, है ना, तो ये बनेगा कॉस के थीटा प्लस थीटा। फिर ये देखो ये बन रहा है sine A cos B plus sine B cos A, ये बनेगा साइन ए माइनस बी, तो ये आएगा iota sine A minus, sorry A plus B k theta plus theta. इसी तरह ये भी यही बनेगा sine A plus B k theta plus theta और ये कॉस ए माइनस बी, ठीक है। अब क्या करो, इन दोनों में थीटा कॉमन निकालो, ये बनेगा के प्लस वन, थीटा बाहर आ जाएगा, और इनमें भी के कॉमन आ जाएगा, थीटा कॉमन, ये भी यही बनेगा। फिर इनमें भी के कॉमन और इनमें भी के कॉमन, ये प्लस है, के प्लस वन थीटा। अगर आप आर एच एस देखो, ये देखो आर एच एस, ये आर एच एस और ये आर एच एस सेम है, तो n equal to k plus one is true, hence proved. ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 58 भी कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर 59 है हमारे पास। इफ ए दिया हुआ है हमारे पास ये मैट्रिसेस, प्रूव that ए की पावर एन, हमें ये प्रूफ करना है, तो इसको भी हम इंडक्शन से प्रूफ करेंगे। केस 1, पहले तो एन को 1 लेंगे, अब यहाँ 1 डालोगे ए की पावर 1 ए हो जाएगा, 1 डालोगे cos alpha plus sine alpha बनेगा, यहाँ 1 डालोगे तो ये बनेगा रूट टू साइन अल्फा, इसमें 1 डालोगे तो ये बनेगा minus root two sine alpha, और इसमें 1 डालोगे तो ये बनेगा cos alpha minus sine alpha. अगर आप देखो ये गिवन है हमारे पास, देखो है ना गिवन, तो गिवन हमेशा ट्रू होता है, तो n equal to one is true. ठीक है, केस सेकंड में क्या करना है, n की जगह k डालना है, n इक्वल टू k, तो ये जो आपको दिख रहा है ना, इस पूरी जगह k डाल दो, cos k alpha plus sine k alpha minus root two sine k alpha, sine k alpha cos k alpha minus sine k alpha. तो इसको मान लो ये केस ट्रू है, तो हमारे दो केसेस हो गए। अब हमारा मेन जो केस है वो है थर्ड। आपने क्या करना है, इस पूरी जगह n की जगह k प्लस वन डाल देना है, n equal to k plus one. तो देखो यही यहाँ पे जो k दिख रहा है ना, वहाँ k प्लस वन लिख दो और ये प्रूफ करेंगे। टू प्रूफ a की पावर k प्लस अल्फा, ये बनेगा cos k plus one alpha plus sine k plus one alpha, फिर यहाँ पर भी minus root two sine k plus one alpha minus root two sine k plus one alpha cos k plus one alpha minus sine k plus one alpha. ठीक है, अब हम क्या करते हैं, इसकी एल एच एस लेते हैं, वो होगा ए के प्लस वन, वो हो जाएगा ए के इंटू ए की पावर वन। ए के की वैल्यू ये दी हुई है और ए की वैल्यू ये है, देख लो ध्यान से, ये ए के की वैल्यू और ये ए की वैल्यू, दोनों वैल्यूज मैं यहाँ डालने जा रहा हूँ और उसको इसके इक्वल प्रूफ करेंगे।
ए के की वैल्यू आप देख लेना, मैंने अब यहाँ लिख रहा हूँ मैं, ठीक है। कॉस के अल्फा प्लस साइन के alpha minus root two sine k alpha minus root two sine k alpha cos k alpha minus sine k alpha into a की पावर वन है हमारे पास, cos alpha plus sine alpha root two sine alpha minus root two sine alpha cos alpha minus sine alpha, ठीक है। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करके ये आना चाहिए, ये आंसर बनना चाहिए। इसको इससे मल्टीप्लाई करो, क्या बनेगा, कॉस के अल्फा कॉस अल्फा, फिर इसको इससे, या पहले इसको इससे कर लो, ये बनेगा साइन, क्या बनेगा ये, एक सेकेंड रुको, इसको इससे करेंगे, ये बना, अब इसको इससे करें, चलो जिससे भी कर लो, कॉस के अल्फा साइन अल्फा, इसको इससे प्लस साइन के अल्फा कॉस अल्फा, इसको इससे प्लस साइन के अल्फा साइन अल्फा, ठीक है। और इसको इससे, ये बनेगा प्लस टू साइन के अल्फा कॉस अल्फा, फिर इसको इससे करो आगे, इसको इससे, ठीक है, ये क्या बनेगा, रूट टू कॉस के अल्फा साइन अल्फा, इसको इससे प्लस रूट टू साइन अल्फा कॉस के अल्फा, ठीक है। फिर इसको इससे, ये बनेगा माइ, इसी के साथ लिख रहा हूँ, ठीक है, ये इसी की टर्म है, माइनस रूट टू साइन के अल्फा कॉस अल्फा, इसको इससे प्लस रूट टू साइन के अल्फा कॉस अल्फा, ठीक है। अब इसको इससे, ये बनेगा माइनस रूट टू साइन के अल्फा कॉस अल्फा, इसको इससे माइनस रूट टू साइन के अल्फा कॉस अल्फा। अब इसको इससे कॉस, अ, माइनस रूट टू, एक सेकेंड, इसको इससे किया, अब इसको इससे, हाँ, minus root two sine alpha cos के अल्फा प्लस इसको इससे रूट टू साइन के अल्फा कॉस अल्फा और साइन अल्फा, ठीक है। अब इसको इससे मल्टीप्लाई, ये बनेगा प्लस टू साइन के अल्फा साइन के अल्फा साइन अल्फा। अब इसको इससे मल्टीप्लाई, ये जब इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, कॉस के अल्फा कॉस अल्फा, इसको इससे माइनस कॉस के अल्फा साइन अल्फा। अब इसको इससे कर लिया, इसको इससे कर लिया, अब इसको इससे माइनस साइन के अल्फा कॉस अल्फा और इसको इससे प्लस साइन के अल्फा साइन अल्फा। अब इसके बाद ना एक दो स्टेप डायरेक्टली करूंगा, ध्यान से समझना, लेकिन देखो क्या करने जा रहा हूं। Cos A cos B plus sine A sine B, नहीं यही बन रहा है ना, कॉस ए कॉस बी, हाँ, plus sine A sine B किसके इक्वल होता है, कॉस ए माइनस बी के। लेकिन क्या करो यहां पर ना ठीक करना, ये इसको इससे मल्टीप्लाई किया था, ये साइन अल्फा आएगा और यहां पर माइनस आएगा। अब देखो ये दोनों माइनस होके, पहले तो मैं देखो रफ में लिख रहा हूं कॉस के अल्फा कॉस अल्फा, इन दोनों को माइनस करोगे तो ये बनेगा माइनस साइन के अल्फा साइन अल्फा। ये देखो बन रहा है cos A cos B minus sine A sine B, होता है कॉस ए प्लस बी के बराबर। दोनों में अल्फा कॉमन निकाल लो तो ये बन जाएगा के प्लस वन अल्फा। फिर उसके बाद देखो ये क्या, sine A cos B cos A sine B, ये होता है साइन ए प्लस बी के बराबर। तो मैं इसको लिखूंगा साइन, यही लिखूंगा, ठीक है, अल्फा कॉमन आ जाएगा। यहां तक आ गया। इन सब में देखो पहले तो एक काम करो, इनमें देखो कोई सेम है, ये और कॉस के अल्फा, ये देखो ये दोनों सेम है, है ना सेम। तो मैं इसको लिखूंगा two times root two sine alpha cos के अल्फा, है ना। यहां पर भी ठीक करना, यहां भी मैंने गलत लिखा है, ये के अल्फा है और ये अल्फा है। देखो ये और ये कट रहा है, सामने दिख रहा है, है ना। इन दोनों में, इन दोनों में रूट टू कॉमन है, है ना, रूट टू कॉमन। तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, ये फॉर्मूला बन जाएगा सीधा साइन ए प्लस बी का। ये क्या बन जाएगा, साइन ए प्लस बी का। अब यहां पर देखो इनमें देखो कोई कट रहा है, ये, ये टर्म और साइन अल्फा वाली टर्म, ये टर्म, ये दोनों कट रही हैं, नहीं ये नहीं कट रही, ये टर्म sine alpha. मैंने सारे मल्टीप्लाई गलत लिखे हुए हैं, तो ये बनता है साइन अल्फा, मैंने कॉस अल्फा लिखा हुआ है। ये टर्म और ये टर्म कट रही है, इन दोनों में माइनस रूट टू कॉमन निकालो तो ये बनेगा sine k plus one alpha. इसी तरह आप इसको सॉल्व करोगे तो यही आ जाएगा cos k plus one alpha plus sine k plus one alpha. अब इसमें देखो हमारा प्रूफ हो गया, ये यहाँ पर ना ठीक करना, ये माइनस नहीं था ये प्लस था, ठीक है, और ये भी प्लस था, ये हमारा प्रूफ हो गया। ये आ गई हमारी आर एच एस, तो n equal to k plus one true, और ये हमारा प्रूफ हो गया। क्वेश्चन नंबर 60 है हमारे पास, ए दिया है 1 1 1 0 1 1 0 0 1, then proof करना है हमें ये, तो हम इसको भी इंडक्शन से करेंगे। केस 1, सबसे पहले क्या करो, एन की जगह 1 डालो, यहाँ 1 डालोगे ये बनेगा 1 1 1, यहाँ 1 डालोगे तो ये बनेगा 1 1 प्लस 1 2, 2 बाई 2, यहाँ लिखना एन इक्वल टू 1, तो 2 बाई 2 1 हो जाएगा, और 0 1 1 0 0 1, तो ये देखो ये ट्रू हो गया क्योंकि ये गिवन है। केस सेकंड में क्या करो, एन की जगह के डालो, तो यहाँ पे पूरे केस में एन की जगह के डाल दो, तो ये बनेगा 1 k k k plus one upon two zero one k और 0 0 1, और अज्यूम करो ये केस ट्रू है, assume that n equal to k is true. अब आ जाओ केस थर्ड। केस थर्ड में क्या करना है आपने, एन की जगह के प्लस वन डालना है और ये आपको प्रूफ करना है। टू प्रूफ, ये एन दिख रहा है ना, इसकी जगह के प्लस वन डालो, a k plus one equal to one k plus one, यहां डालोगे ये बनेगा के प्लस वन और ये बनेगा k plus two upon two, फिर यहाँ पे जीरो वन के प्लस वन और जीरो जीरो वन, ठीक है। हमें ये चीज़ प्रूफ करनी है। अब हम क्या करते हैं, एल एच एस लेते हैं, ए के प्लस वन, यहाँ पे इसको तोड़ो ए के इंटू ए, यहाँ पे ए के की वैल्यू वो ये दिया वन के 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 प्लस वन अपॉन टू जीरो वन के जीरो जीरो वन, और यहाँ पे ए की वैल्यू, ए की वैल्यू आपके पास क्वेश्चन में गिवन है, आप चेक करो, ये क्वेश्चन में गिवन दिया है। अब हम दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई, ये बनेगा वन ज़ीरो ज़ीरो, इसको इससे मल्टीप्लाई वन के ज़ीरो मतलब के प्लस वन। अब इसको इससे वन के और ये मल्टीप्लाई होगा के के प्लस वन बाई टू, इसको ब्रैकेट में रख लो। अब इसको इससे ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, इसको इससे ज़ीरो वन ज़ीरो, इसको इससे ज़ीरो वन के, तो ये बना के प्लस वन। फिर इसको इससे, ये तो ज़ीरो ही हो जाएगा, इसको इससे करोगे ज़ीरो और इसको इससे करोगे वन, ठीक है। अब आपने क्या करना है, इन दोनों में सिर्फ ये सॉल्व करना है बस, इन दोनों में के प्लस वन कॉमन, यहाँ ब्रैकेट में बचेगा वन और यहाँ बचेगा के बाई टू, सिर्फ इसका एलसीएम ले लो और हमारा प्रूफ हो जाएगा। देखो जब इन दोनों का एलसीएम लोगे तो ये बनेगा के प्लस टू, तो मैं लिख रहा हूँ k plus one k plus two upon two, zero one k plus one zero zero one. ये देखो ये हमारी आर एच एस है, तो n equal to k plus one is true, hence proved. Question number 61 दिया हमारे पास, B N C are N row square matrix, मतलब इसका ऑर्डर एन इंटू एन है, इसका ये मतलब हो गया, ठीक है, ये एन लिखा है मैंने। उसके बाद कहता है A equal to B plus C, B C equal to C B, C square equal to zero, then show that A raise to power n plus one equal to B n into B plus n plus one into C. तो केस वन, सबसे पहले एन की जगह वन डालो, ये बनेगा वन प्लस वन टू, यहां डालोगे तो ये बनेगा बी, यहां डालो ये बनेगा बी वन प्लस वन टू, तो ये बना टू सी, ठीक है। इसको लिखो B square plus two C square, ठीक है, नहीं टू सी स्क्वायर नहीं, टू सी बी या बी सी कुछ भी लिख लो, सी बी, यहां तक आ गया। अब अगला स्टेप देखो क्या करने जा रहा हूं हम। अब देखो यहां पर लिखो B square plus two, C B को हम लिख रहे हैं बी सी, ठीक है, तो हमारा ये केस ट्रू हो गया, n equal to one is true. अब केस सेकंड, केस सेकंड में क्या करना है, एन की जगह के डालना है। ये पूरी टर्म दिख रही है ना आपको, यहाँ पे एन की जगह के डाल दो, ये बनेगा k plus one B k B plus k plus one, और यहाँ पे लिख दो assume that n equal to k is true. अब आ जाओ केस थर्ड, केस थर्ड में क्या करो, एन की जगह के प्लस वन डालो और टू प्रूफ करो। ये देखो यहाँ पर एन की जगह के प्लस वन डालेंगे तो ये बनेगा ए के प्लस टू, ये बनेगा बी के प्लस वन और यहाँ बनेगा बी प्लस, ये बनेगा के प्लस टू और यहाँ पर सी। अब इसकी एल एच एस ले लो, एल एच एस है इसकी ए के प्लस टू, इसको तोड़ो ए के इंटू ए स्क्वायर। ए के की वैल्यू है हम आपके सामने लिखी है, नहीं नहीं एक सेकेंड, के प्लस टू ए के की वैल्यू, इसको एक काम करो, इसको प्लस वन में रखो, वो ठीक रहेगी, है ना। अब ए के प्लस वन की वैल्यू ये लिखी है बी के, बी के प्लस वन इंटू सी, और ए की वैल्यू, ए की वैल्यू देखो क्वेश्चन में गिवन है बी प्लस सी, है ना। अब देखो क्या करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके ये बनना चाहिए, तो ये बना बी के, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे बी स्क्वायर, इसको इससे करेंगे बी सी, फिर के प्लस वन, इसको इससे करो सी बी, और इसको इससे के प्लस वन सी स्क्वायर। अगर आप क्वेश्चन में देखो सी स्क्वायर की वैल्यू जीरो दी हुई है तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, तो ये बनेगा बी के B square plus B C plus के प्लस वन सी बी, ये जीरो हो गया, ठीक है, प्लस जीरो। अब इन तीनों में देखो क्या कॉमन है, बी कॉमन है, तो बाहर आ जाएगा बी, बाहर आ जाएगा, ये आ गया बी बाहर, यहां बचेगा बी प्लस सी के प्लस वन सी, ठीक है। अब क्या करो, इन दोनों में भी सी कॉमन निकालो, तो यहां बचेगा वन और यहां बचेगा के प्लस वन, तो ये हो जाएगा के प्लस टू, और इन दोनों की ना when basis are same powers are added, ये बनेगा के प्लस वन और ये बनेगा के प्लस टू और ये सी। अगर आप आर एच एस देखो, ये देखो बी के प्लस वन बी प्लस के प्लस टू सी, यही है, ये आ गई हमारी आर एच एस। तो ये हो गया हमारा प्रूफ क्वेश्चन नंबर 61 का। क्वेश्चन नंबर 62 दिया है A equal to diagonal A B C. Diagonal A B C का मतलब होता है ऐसे A zero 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 B zero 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 C, ये होता है डायगोनल ए बी सी। हमें प्रूफ करना है ए की power N equal to diagonal A की पावर एन बी की पावर एन सी की पावर एन। तो इसमें इंडक्शन यूज करेंगे, केस फर्स्ट, एन को ले लो वन, तो ये बनेगा ए की पावर वन, वो ए हो जाएगा, यहाँ पे डालोगे तो ये ए बी सी आ जाएगा और ये गिवन है तो हो गया proof, n equal to one is true. Case second, n की जगह के डाल दो तो ये बनेगा ए के डायगनल बी के सी के, और अज्यूम कर लो ये ट्रू है, assume that n equal to k is true. Case third, n को आपने पुट करना है के प्लस वन और टू प्रूफ करेंगे, यहाँ पे एन की जगह आपको के प्लस वन डालना है, a k plus one diagonal a k plus one b k plus one c k plus one, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एल एच एस लेंगे, वो दिया ए के प्लस वन, इसको लिखो ए के इंटू ए की पावर वन, ए के की वैल्यू है diagonal a k b k c k, और ए की पावर वन की वैल्यू है डायगनल ए बी सी। अगर आप इसको खोल के लिखना चाहो तो खोल के भी लिख सकते हो। ये बनेगा ए के बी के, नहीं सॉरी, ये बनेगा ए के zero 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 B के ज़ीरो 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 सी के, और ये बनेगा ए, ए zero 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 B zero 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 C. अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करके ये आना चाहिए, ठीक है, करो मल्टीप्लाई, इसको इससे करेंगे, ये बनेगा ए के इंटू ए, बाकी तो ज़ीरो ही हो जाएंगे, ए के into A when bases are same powers are added, ये बनेगा के प्लस वन, और बाकी करोगे वो ज़ीरो ही आएंगे, देख लो चेक कर लो आप, इसको इससे करो ये भी बनेगा बी के प्लस वन और बाकी ज़ीरो, और ये बनेगा सी के प्लस वन। इसको लिख दो diagonal a k plus one b k plus one c k plus one, ये आ गया इसके बराबर, तो ये होगी R H S, n equal to k plus one is true, hence proved. ये हो गया हमारा 62 भी कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर 63 है हमारे पास, A is a square matrix, then prove that A की पावर टी, टी हो गया, टी यहाँ पे ट्रांसपोज होना चाहिए ना, ए की power T raise to power n equal to A की पावर एन टी, टी हो गया ट्रांसपोज, तो इंडक्शन से प्रूफ करेंगे। ट्रांसपोज जो है ना वो अपने अगली एक्सरसाइज में पढ़ना है, इन्होंने पहले से ही दे के रखा है। एन को 1 डाल दो तो ये बनेगा ऐसे और ये ऐसे बनेगा, तो ये आ जाएगा ए की पावर टी इक्वल टू ए की पावर टी, है ना। तो हो गया हमारा पहला केस ट्रू।
के सेकंड, एन को आपने क्या करना है, के लेना है और टू प्रूफ करेंगे। यहाँ पे क्या करना है, एन की जगह के डाल दो, ये बनेगा ए के ए के की पावर टी, और अज्यूम कर लो, assume that n equal to k is true. अब लास्ट केस, लास्ट केस में क्या करना है, एन की जगह आपको के प्लस वन डालना है। तो टू प्रूफ करेंगे, यहां पर के जहां लिखा ना वहां के प्लस वन लिख दो। ये देखो k plus one a k plus one की पावर टी। अब देखो इसको कैसे प्रूफ करेंगे। सबसे पहले इसकी एल एच एस लो, ए के प्लस वन। अब इसकी पावर को तोड़ो, ये लिखेंगे के ए की पावर टी की पावर वन। अब इस के को अंदर ले आओ, के सेकंड से, देखो के सेकंड में हम के को अंदर लेके आ सकते हैं, और इसको वन को अंदर ले आओ, ठीक है। अब क्या करो, दोनों का जो ट्रांसपोज है ना वो एक कर दो। ये देखो दोनों का ट्रांसपोज मैंने एक कर दिया। When bases are same powers are added, वो ये बन जाएगा। अगर आप देखो यही हमारी आर एच एस है, तो n equal to k plus one is true, तो हेंस प्रूव्ड। ये हो गया हमारा 63 भी कंप्लीट।